कृष्णा। कामदा एकादशी की कथा और उसका महत्व। तो वराह पुराण में भगवान श्री कृष्ण महाराज युधिष्ठिर के संवाद में कामदा एकादशी का महत्व कहा गया है और महाराज युधिष्ठिर श्री कृष्ण को कहने लगे कि हे यदुवर, हे कृष्ण, कृपया मेरा प्रणाम स्वीकार करें और चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का वर्णन करें। तो इस व्रत की विधि और उसका पालन करने से होने वाले लाभ का भी वर्णन करें और हमें उसका महत्व समझाएं। तो भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि प्रिय युधिष्ठिर महाराज, पुराणों में वर्णित एकादशी का महत्व सुनो। और एक बार प्रभु रामचंद्र जी के पितामह महाराज दिलीप ने अपने गुरु वशिष्ठ जी को यही प्रश्न पूछा था। तो वशिष्ठ जी ने कहा कि हे राजन, निश्चित आपकी इच्छा पूर्ण करूंगा। इस एकादशी को कामदा कहते हैं और इस व्रत के पालन से सभी पाप जलकर भस्म हो जाते हैं और व्रत के पालन करने वाले को पुत्र प्राप्ति होती है। तो बहुत वर्ष पहले रत्नपुर राज्य में पुंडरीक राजा अपनी प्रजा गंधर्व किन्नर के साथ में रहते थे। उसी राज्य में अप्सरा ललिता अपने गंधर्व पति ललित के साथ में रहती थी। उस, उनका एक दूसरे पर बहुत प्रेम था। तो प्रेम इतना प्रगाढ़ था कि एक क्षण भी वो एक दूसरे के बगैर नहीं रहते थे। तो एक बार पुंडरीक राजा की सभा में सब गंधर्व नृत्य और गायन कर रहे थे। उसमें ललित गंधर्व भी था। पत्नी सभा में न होने के कारण उसका नृत्य और गायन ताल में नहीं था। तो वहां प्रेक्षकों में करकोटक नामक का सर्प भी था। उसने ललित के विसंगत नृत्य और गायन का रहस्य जाना और राजा को उसी प्रकार बता दिया। तो राजा बहुत क्रोधित हुए और उन्होंने ललित को श्राप दे दिया। हे पर हे पापात्मा, अपने स्त्री पति कामासक्ति के कारण तुमने नृत्य सभा में विसंगति निर्माण की है, इसलिए मैं तुम्हें नरभक्षक बनने का श्राप देता हूँ। ऐसा राजा ने ललित को श्राप दे दिया। तो पुंडरीक से पुंडरीक से श्राप मिल, मिलते ही ललित को भयंकर नरभक्षक राक्षस का रूप मिल गया। अपने पति का भयानक रूप देखकर ललिता को बहुत दुख हुआ। फिर भी सभी मर्यादाएं छोड़कर वह अपने पति के साथ वन में रहने लगी। वन में भ्रमण करते हुए विंध्य पर्वत के शिखर पर पर्वत श्रृंगी ऋषि का आश्रम ललिता ने देखा और तुरंत आश्रम में जाकर ऋषि के सामने उसने प्रणाम किया। उसे देखकर श्रृंगी ऋषि ने पूछा कि तुम कौन हो, तुम्हारे पिता कौन हैं, तुम यहाँ किस कारण से आई हो? तो ललिता ने कहा कि हे ऋषिवर, मैं ललिता वृंदावन गंधर्व की कन्या हूँ और अपने श्रापित पति के साथ में यहाँ पर आई हूँ। तो गंधर्व राजा पुंडरीक के श्राप से मेरे पति राक्षस बने हैं। उनका यह रूप देखकर मुझे बहुत दुख हो रहा है, तो कृपया इस श्राप से मुक्ति मिलने का कोई उपाय बताइए ताकि मेरे पति को इस योनि से मुक्ति मिल जाए। तो ललिता की नम्र विनती सुनकर श्रृंगी ऋषि ने कहा कि हे गंधर्व कन्या, कुछ ही दिनों में चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की कामदा एकादशी आएगी। इस व्रत का तुम कठोर पालन करो और तुम्हें मिलने वाला सभी पुण्य अपने पति को अर्पण कर दो, जिससे वह इस श्राप से मुक्त हो जाएंगे। तो वे ये एका, एकादशी सभी इच्छाओं को पूर्ण करने वाली होती है। हे राजन, ऋषि के कहे अनुसार ललित, ललिता ने आनंद पूर्वक और कठोरता से इस व्रत का पालन किया और द्वादशी के दिन भगवान वासुदेव और ब्राह्मणों के समक्ष उसने कहा कि मैंने अपने पति की श्राप से मुक्तता कराने के लिए इसका पालन किया है। इस व्रत के प्रभाव से मेरे पति श्राप मुक्त हो जाएं। और क्या आश्चर्य है कि वह उसने जब ये व्रत किया तो वह जो उसका पति था नरभक्षक ललित पुनः गंधर्व बन गया। उसके बाद ललिता और ललित सुखी से, सुख से रहने लगे। तो भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि हे युधिष्ठिर महाराज, हे राजेश्वर, जो कोई भी इस अद्भुत कथा का श्रवण करेगा और अपनी क्षमता के साथ इसका पालन करेगा, वह ब्रह्म हत्या के पातक से और आसुरी श्राप से मुक्त हो जाएगा। हरे कृष्णा। श्री कृष्ण अर्पणम अस्तु। हरे कृष्णा।